ये है कुछ नए psychological फैक्ट लेकर। इन psychological फैक्ट को पढ़कर आपका दिमाग भी हिल उठेगा। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं कुछ नए psychological फैक्ट पढ़ना। अगर आप केवल बुरा सोचते हैं तो आज से ही ऐसा करना छोड़ दें, क्योंकि बुरा सोचने मात्र से ही हमारे साथ बुरा होना शुरू हो जाता है। जी हाँ, अगर आप भी बुरा सोचते हैं, अगर आपके दिमाग में भी नेगेटिव थॉट्स आते हैं, आप काफ़ी नेगेटिव सोचते हैं, तो आप ऐसा करना बंद कर दीजिए, क्योंकि हम जैसा सोचते हैं हमारी जो यूनिवर्स है वो वैसी ही चीज़ें हमारे साथ करवाना स्टार्ट कर देती है। अगर आप नेगेटिव सोचेंगे तो जो यूनिवर्स है वो आपके साथ नेगेटिव चीज़ें ही करवाएगी। ठीक है, तो आप हमेशा पॉजिटिव सोचिए। If you would be if you want to get success in your life then you just inculcate the habit of thinking positive. Okay, because when you think positive then positive things start happening with you. Okay, हमारा नेक्स्ट psychological फैक्ट है, मनोविज्ञान कहता है कि अगर आप खुद को हमेशा गरीब कहते हैं तो आपके अमीर बनने की संभावनाएं काफ़ी कम हो जाती है, इसलिए आज से ही खुद को गरीब कहना बंद कर दीजिए। जी हाँ, अगर आप खुद को गरीब बोलते हैं, खुद को अगर आप ये समझते हैं कि आप काफ़ी गरीब हैं एंड आप का कभी अमीर नहीं हो सकते, तो आप ऐसा थॉट अपने दिमाग से निकाल दीजिए, क्योंकि अगर आप अपने आप को गरीब सोचते हैं तो आपके अमीर बनने के जो चांसेस होते हैं वो काफ़ी कम हो जाते हैं। इससे आप जो मेहनत करेंगे पैसा कमाने के लिए, वो मेहनत भी काम नहीं आएगी अगर आप खुद को अमीर, अगर आप खुद को बार बार गरीब बोलते हैं तो। ठीक है, तो आज ही ऐसा करना बंद कर दीजिए। आपने सुना भी होगा कि अगर आप मेहनत करें तो आप, आप अमीर बन सकते हैं। कोई भी व्यक्ति अमीर बन सकता है अगर वो मेहनत करे, हार्ड वर्क करे तो। ठीक है, चलिए अब हम आ जाते हैं अपने नग-, अगले psychological फैक्ट के ऊपर। अक्सर हमें वही यादें ज़्यादा तकलीफ़ देती है जिन यादों को हम दिल और दिमाग दोनों से जल्दी भूलना चाहते हैं। सही बात है, वो यादें जिनको हम भूलना चाहते हैं वही हमारे दिमाग में फिक्स हो जाती है एंड वही हमको याद आती रहती है बार बार, जिससे हमें दुख होता है। ठीक है, पुरुषों की तुलना में महिलाएं निर्णय लेने में ज़्यादा समय लगाती है, लेकिन अपने निर्णय पर ज़्यादा देर तक टिकी रहती हैं। आपने देखा होगा पुरुष जो है वो जल्दी डिसीज़न ले लेते हैं, बट महिलाएं टाइम लगाती हैं। एंड पुरुष जो है वो अपना डिसीज़न जल्दी जल्दी बदल भी सकते हैं, बट महिलाएं अपना डिसीज़न जो उनका होता है उसी पर वो अटल रहती हैं। ठीक है, हमारा नेक्स्ट psychological फैक्ट है, जिन लोगों में आत्मविश्वास की कमी होती है वे अक्सर दूसरों में कमी निकालते रहते हैं। वो लोग जिनके अंदर खुद के अंदर कॉन्फिडेंस नहीं होता, जिनके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस की कमी होती है, वो दूसरों में कमियां निकालते हैं। अगला psychological फैक्ट है, सत्तर परसेंट हमारा मस्तिष्क केवल पुरानी यादों के सहारे एक बढ़िया माहौल बनाने की कोशिश करता है। हमारे माइंड का सेवेंटी परसेंट जो पार्ट है वो ट्राई करता है कि पुरानी यादों के ज़रिए हमारे माइंड में, हमारे दिमाग में एक अच्छा माहौल बनाए, हमारे मन में एक बढ़िया माहौल बनाए। ठीक है, ये बात होती है, ठीक है। तो आपने देखा होगा अगर आप कभी बैठे हुए हैं, आप कुछ नहीं सोच रहे, तो आपके दिमाग में वो पुरानी यादें आएगी जो आपकी अच्छी यादें थी, है ना, जिनसे आपका मन अच्छा हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट psychological फैक्ट है, जब लोग समूहों में बात करते हैं तो अस्सी परसेंट ये तय है कि वो किसी की बुराई या शिकायत कर रहे होते हैं। ये बिल्कुल सही है। अगर आप देख रहे हैं कि कुछ लोग हैं वो ग्रुप में बात कर रहे हैं, समूह बना कर बात कर रहे हैं, तो काफ़ी चांसेस होते हैं, एटी परसेंट चांसेस होते हैं कि वो या तो किसी की बुराई कर रहे हैं या किसी की शिकायत कर रहे हैं, मीन्स बैक बाइटिंग कर रहे हैं, ठीक है। जिस तरह से लोग रेस्तरां के कर्मचारियों के साथ व्यवहार करते हैं उससे उनके व्यक्तित्व और चरित्र के बारे में बहुत कुछ पता चलता है जी। और आपने देखा होगा वो लोग जो होटल के वेटर्स के साथ अच्छे से बात नहीं करते, उनको अच्छे से ट्रीट नहीं करते, आमतौर पर ऐसे लोग अच्छे इंसान नहीं होते। इससे आपको पता चल जाता है कि जो इंसान है इसमें मैनर्स कितनी है, ये जो इंसान है इसमें प्रिंसिपल्स इसके क्या क्या हैं, ये इंसान जो है इसमें कुछ अच्छी आदतें हैं या नहीं, है ना। तो इंसान के करेक्टर और इंसान की पर्सनैलिटी के बारे में काफ़ी कुछ पता चल जाता है उसके टॉकिंग स्टाइल से कि वो कैसे दूसरों से बात करते हैं एंड आम तौर पे वो कैसे उन लोगों से बात करते हैं जो लोग गरीब हैं या फिर जो लोग काम करते हैं उनके अंडर, है ना। तो उन लोगों के प्रति किसी भी व्यक्ति के बिहेवियर से हम उसकी पर्सनैलिटी और करेक्टर के बारे में पता लगा सकते हैं, ठीक है। हमारा नेक्स्ट psychological फैक्ट है, एक व्यक्ति जो आमतौर पर परवाह नहीं करने का दिखावा करता है वह सबसे ज़्यादा परवाह करता है। ये बिल्कुल सही है। कभी कभी क्या करते हैं लोग जो है, कोई व्यक्ति होता है वो अपनी वो दिखाता नहीं है कि उसको फ़िक्र है, बट कई बार होता है कि उसको काफ़ी ज़्यादा फ़िक्र होती है बट उसको दिखाना पसंद नहीं होता। हमारा नेक्स्ट psychological फैक्ट है, यदि आप सकारात्मक सोच वाले आदमी के साथ अपना समय बिताते हैं तो धीरे धीरे आप ही सकारात्मक प्रभाव पड़ने लगता है। तो आप आज ही अपनी संगत बदल लीजिए। अगर आप नेगेटिव लोगों के पास बैठते हैं, अगर आप उन लोगों के पास बैठते हैं जिनके विचार काफ़ी नेगेटिव हैं, तो आज ही अपनी कंपनी चेंज कर लीजिए। आप ऐसे लोगों के साथ बैठे जो पॉजिटिव सोचते हैं, जो हमेशा खुश रहते हैं, ठीक है। क्योंकि अगर आप ऐसे लोगों के साथ अपना टाइम स्पेंड करेंगे तो आप पर भी पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ेगा। हमारा नेक्स्ट psychological फैक्ट है, जब हम खुश होते हैं तो हमें कम नींद आती है। ये बिल्कुल सही बात है, आपने भी ट्राई देखा होगा, नोटिस किया होगा, जब आप बहुत खुश होते हैं तो आपको नींद नहीं आती, आपके दिमाग में खुशी वाले विचार आते हैं कि आपको कितनी बड़ी खुशी मिली है, है ना। तो ये सब आपके दिमाग में चलता रहता है तो आपको नींद नहीं आती, ठीक है। हम जिस तरह का संगीत सुनते हैं हमें दुनिया वैसी ही लगने लगती है, बिल्कुल सही बात है। तो हमें अच्छे गाने सुनने चाहिए, हमें इमोशनल गाने नहीं सुनने चाहिए, ठीक है। अगर आप अपने मूड को अच्छा करना चाहते हैं तो इमोशनल गाने की बजाय जो बढ़िया गाने हैं, ठीक है, उनको सुने, जो एनर्जेटिक गाने हैं उनको सुने, ठीक है। कई अध्ययनों के द्वारा पता चला है कि महिलाएँ औसतन सैंतालीस घंटे और पंद्रह मिनट से ज़्यादा किसी भी सीक्रेट वाली बात को अपने तक नहीं रख सकती।
अमेजिंग है ना? ये जान के मुझे भी हैरानी हुई बट ये कम्प्लीटली सही नहीं हो सकता। It is it can be prove to be right to some extent कुछ हद तक है ये बट कम्प्लीटली हम नहीं बोल सकते कि सारी महिलाएँ कोई भी सीक्रेट नहीं रख सकती, ऐसी नहीं बात, ऐसी बात नहीं है। महिलाएँ भी सीक्रेट रख सकती है बट कुछ हद तक हम मानते हैं कि कुछ महिलाएँ होती है जिनके अंदर इतनी पावर नहीं होती कि वो कोई भी सीक्रेट अपने मन में रख लें, ठीक है? अगर वो रख भी ले तो वो mostly maximum to maximum forty seven घंटे और पंद्रह मिनट से ज़्यादा नहीं रख सकते, है ना? बट ये कम्प्लीटली ट्रू नहीं हो सकता। चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट psychological फैक्ट पर आते हैं। शोधकर्ताओं ने पाया है कि फोबिया किसी विशेष, फोबिया जिसका मतलब होता है किसी विशेष स्थिति या विशेष चीज़ से डर, आनुवंशिक होता है। आपने नो, नोटिस किया होगा कुछ लोगों को फोबिया होता है, जैसे कईयों के, कईयों को एग्ज़ाम फोबिया होता है, एग्ज़ाम से डर लगता है। कईयों को हाइट वाला फोबिया होता है कि हाइट पर जाते, ऊंचाई पर जाते ही, ऑल्टीट्यूड पर जाते ही उनको डर लगने लग जाता है। कई लोगों को वाटर से फोबिया होता है है ना, हाइड्रोफोबिया जिसे बोलते हैं। तो ऐसे ये जो फोबिया या डर होता है ये आनुवंशिक होता है, जेनेटिक भी हो सकता है, ठीक है। अगर आपके पेरेंट्स को कोई स्पेसिफिक फोबिया किसी चीज़ से था तो काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि उनके बच्चों को भी ये हो, ठीक है। माता पिता से आपके अंदर भी वो फोबिया ट्रांसफ़र हो सकते हैं। चलिए नेक्स्ट psychological फैक्ट है, अगर आप अपने पसंदीदा गाने को अपना अलार्म बना लेते हो तो आप उसे नापसंद करने लग जाते हो, क्योंकि आमतौर पर जो लोग होते हैं उनको सुबह जल्दी उठना पसंद नहीं है। जैसे अलार्म बजता है वो अलार्म लगाते हैं, बट अलार्म की आवाज़ उनके कानों में चुभती है। तो अगर आप अपना फेवरेट सॉन्ग अलार्म पे लगा लेंगे तो आपको वो जो आपका फेवरेट सॉन्ग है वो भी आपको बेकार लगने लग जाएगा, क्योंकि वो आपकी अलार्म टोन बन जाएगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट psychological फैक्ट पे आते हैं। पैसा एक व्यक्ति को खुशी दे सकता है, लेकिन केवल एक निश्चित सीमा तक। अध्ययन बताते हैं कि जब हमारी आय एक निश्चित बिंदु तक बढ़ जाती है तो हम खुश महसूस करने लगते हैं। उस बिंदु के बाद पैसा उतना मायने नहीं रखता। ये बिल्कुल सही है। पैसा जो है वो व्यक्ति को कुछ हद तक खुशी देता है, एक पॉइंट होता है एंड उस पॉइंट पर हमारी अर्निंग होने के बाद हम पैसों को सेव करना स्टार्ट कर देते हैं एंड हमें फिर ज़्यादा खुशी महसूस नहीं होती, ठीक है। तो का एक निश्चित बिंदु तक ही हमें पैसों से खुशी होती है, उसके बाद हम हमारे लिए नॉर्मल हो जाता है, सामान्य बात हो जाती है। नेक्स्ट psychological फैक्ट है, जो लोग झूठ बोलने में माहिर होते हैं वे दूसरों के झूठ का पता लगाने में भी माहिर होते हैं। बिल्कुल सही बात है, जो लोग खुद झूठ बोलते हैं उनको पता चल जाता है कि दूसरा झूठ बोल रहा है या सच बोल रहा है, ठीक है। नेक्स्ट psychological फैक्ट, किसी के गले लगने पर हम तनाव मुक्त और तरोताज़ा महसूस करते हैं। किसी व्यक्ति को दो किसी व्यक्ति को 20 सेकंड से ज़्यादा देर तक गले लगाने पर हम उस व्यक्ति पर भरोसा करने लग जाते हैं जी। अगर आप किसी व्यक्ति को 20 सेकंड से ज़्यादा गले लगाते हैं, ठीक है, तो उससे क्या होता है, आपके अंदर भरोसा, बिलीफ उसके लिए डेवलप होता है कि ये इंसान सही है, ठीक है। किसी के गले लगने पर हमें, हम स्ट्रेस फ्री भी फील करते हैं। तो आप आज ही स्टार्ट करिए अपने माता पिता के साथ गले लगना। चलिए अगला psychological फैक्ट है, किसी जोक पर हंसने के लिए हमारे दिमाग को पांच अलग अलग हिस्सों में काम करना पड़ता है। ओ तो इसलिए ये कहा जाता है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा जोक सुनने चाहिए, क्योंकि जोक सुनेंगे तो हमारा माइंड जो है वो काफ़ी वर्क करता है, पांच हिस्सों में काम करता है, यानी कि माइंड जो है उसकी एक्सरसाइज भी होती है एक तरीके से, ठीक है। तो गाइज़ ये हमारे कुछ best psychological फैक्ट थे जो मैं आप सबके लिए ढूंढ ढूंढ के लाई थी। उम्मीद है, आई होप कि आपको ये पसंद आए होंगे। अगर आपको हमारी video पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना एंड हमारी video को लाइक, कमेंट एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching our video. Thank you so much.